योग आयुर्वेद में आपका स्वागत करते हैं। तो जो आप वनस्पति देख रहे हैं, इसको हम लोग भटकैया, kantakari या नीली kantakari या नीली कटेरी के नाम से जानते हैं। तो ये बारह मास आपको मिल जाती है, रोड के किनारे जो खाली जगह पड़ी होती है वहाँ मिल जाती है। तो इस वनस्पति का हम कई बीमारियों में इसका यूज करते हैं और इस वनस्पति का मैं क्षार हेतु इसको लेने आया हूँ। तो इसका मैं जड़ से इस वनस्पति को उखाड़ूंगा और इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर कर सुखाकर फिर इसका आगे का प्रोसेस क्षार बनाने का मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो इसके साथ कुछ आप इसकी पहचान कर लो इस kantakari की। तो इस kantakari के पत्ते बैगन की तरह होते हैं और इसके ऊपर कांटे होते हैं, बहुत सारे कांटे, इसलिए इसको kantakari के नाम से जाना जाता है। और इसके फल जो है कच्ची अवस्था में ये हरे रंग के होते हैं और जब थोड़े से ये पक जाते हैं तो कुछ इस टाइप के ऑरेंज कलर के, फिर बाद में ये कुछ इस टाइप के दिखने लगते हैं। और इसके अंदर के जो बीज हैं वो मिर्ची के जो बीज होते हैं उसके समान दिखाई पड़ते हैं, बहुत सारे इसमें से बीज निकलते हैं। तो इस kantakari का उपयोग ज़्यादातर सांस, कफ या दमा, चेस्ट से जितने भी रिलेटिव रोग हैं उसमें करते हैं। और मैं इसका उपयोग ज़्यादातर इसका क्षार निकाल कर पथरी, किडनी की जो पथरी होती है उसको निकालने में मैं करता हूँ। तो आप देख लें इसके ऊपर से नीचे तक कांटे ही कांटे मिलेंगे उल्टे साइड के। तो इस kantakari की पहचान इस तरह आप कर सकते हैं। तो इस kantakari का उपयोग आप पथरी निकालने के लिए किस प्रकार कर सकते हैं, उसका योग इस प्रकार है। आपको जो बाज़ार से मिलता है मछली पत्थर, जवाखार, स्पाटिका भस्म और आपका स्वाघा की भस्म और अपमार्ग क्षार और ये kantakari का क्षार, ये सब आपको 10-10 ग्राम ले लेनी है। और इसकी 3 ग्राम की मात्रा में आप सुबह जो खाली पेट सोडा के साथ आप पिलाएं 15 दिन। शाम को गुड़हल के फूल का 3 ग्राम का पाउडर गुनगुने पानी के साथ से सेवन करवाएं तो 15 दिन में ही जो किडनी की स्टोन है करीब 6 से 7 एम एम की, वो बाहर निकल जाती है और दर्द में भी बहुत जल्दी रिलीफ मिल जाता है। तो इस kantakari को अगर छोटे बच्चों को जो खांसी है तो आप इनके पत्तों को मसल कर इसका अर्क निकाल लें और उस अर्क को भी पिलाते हैं तो भी खांसी चली जाती है। और जो बिल्कुल नवजात शिशु है, छोटे बच्चे हैं, तो आप इनकी जो पुंग केसर है ये वाली, इसका पाउडर करके आप उनको खिला देते हैं तो भी उनकी खांसी चली जाती है। तो इस kantakari का उपयोग सांस रोग या चेस्ट से संबंधी बीमारियों में बहुत ज़्यादा किया जाता है। उसी प्रकार इसका अगर कहीं से भी जो मसल्स है लूज है तो उसको टाइट करने के लिए आप kantakari, अनार के छिलके और फिटकरी, इन तीनों का आप मिक्स कर कर और लेप लगाते हैं। जहाँ भी आपकी मसल्स ढीली है या लूज है तो वहाँ जो है टाइटपन या हार्डनेस आ जाती है। और इसी kantakari का उपयोग दांत रोग में भी किया जाता है। जिन लोगों के दांत में कीड़े लग जाते हैं तो आप इनके पत्तियों को तोड़ लें या इनके बीजों को और इसको सुखाकर आप इसकी धोनी मुंह के अंदर देते हैं तो दांतों के जो कीड़े हैं वो भी निकल जाते हैं और दांत दर्द में भी बहुत जल्दी आराम मिलता है। तो इस प्रकार इसके बहुत सारे उपयोग हैं और इतने में उपयोग का जिसका इसका यूज जितना मैंने किया है वो बताने का प्रयास किया। इस kantakari की पूरी जानकारी आप जानना चाहते हैं तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप वहां जाके वॉच कर सकते हैं। तो इसकी जो kantakari को हम पंचांग ले जाकर इसको सुखा लेंगे, सुखा लेने के बाद इसकी राख कर लेंगे और जितनी राख होगी उस राख के चौगुना हम उसमें पानी लेंगे और उस पानी को हम रात भर रख देंगे। सुबह उस पानी को हम निथार लेंगे और जो नीचे बैठा है उसको फेंक देंगे। उस पानी को हम फिर से उबालेंगे और उबलते उबलते उसमें से हमें नमक जैसा प्राप्त होगा, वही इस kantakari का क्षार है। तो इसी प्रकार मैंने kantakari या अपमार का क्षार बनाने की विधि के ऊपर एक वीडियो बनाई है, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो हम इस kantakari की महत्वपूर्ण जानकारी यहीं समाप्त करते हैं और हम कल फिर मिलेंगे एक नई औषधीय जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप स्वस्थ रहें और मस्त रहें। जय हिंद।